पप्पू यादव तुझे बुलेट प्रूफ गाड़ी में भी हम मार देंगे। पूर्णिया के सांसद पप्पू यादव को लॉरेंस बिश्नोई गैंग की तरफ से एक बार फिर से ये वाली धमकी मिली है। और ये धमकी कब आई है? ये धमकी पप्पू यादव यानी कि पूर्णिया के सांसद जी को तब आई जब एक दिन पहले उन्हें उनके दोस्त प्रकाश ने ढाई करोड़ की लैंड क्रूजर, जो कि बुलेट प्रूफ गाड़ी है, वो गिफ्ट में दिया था। और यह गाड़ी प्रकाश यानी कि पप्पू यादव के मित्र प्रकाश ने ढाई करोड़ की यह गाड़ी उन्हें गिफ्ट क्यों दिया था? क्योंकि लॉरेंस बिश्नोई की गैंग की तरफ से लगातार उन्हें धमकी मिल रही थी। और जब धमकी मिल रही थी तो उनकी सुरक्षा को लेकर लगातार पप्पू यादव अपनी खुद की सुरक्षा को लेकर सरकार से सवाल कर रहे हैं, सरकार का दरवाजा खटखटा रहे हैं। लेकिन सरकार जब उनकी बात नहीं सुन रही है और अभी तक उन्हें किसी भी तरह का जो सुरक्षा मुहैया वो की मांग वो कर रहे हैं वो नहीं मिला, तो ऐसे में बार-बार पप्पू यादव अपनी सुरक्षा को लेकर चर्चा में बने हुए हैं। दरअसल पूर्णिया सांसद पप्पू यादव को उनके एक मित्र हैं जिनका नाम प्रकाश है, वो ढाई करोड़ की गाड़ी जो कि इंपोर्टेड गाड़ी है, आ, विदेश से मंगवा के ढाई करोड़ की वो गाड़ी जो कि बुलेट प्रूफ है वो दिए। और वो आने के बाद वो चर्चा का विषय बन गया। मामला लॉरेंस बिश्नोई गैंग तक पहुंचा होगा या फिर धमकी देने वाले तक पहुंचा होगा, चाहे वो जो भी हो। उसने दोबारा से पप्पू यादव को धमकी देने के लिए व्हाट्सएप कॉल या फिर मैसेज के जरिए उसने यह धमकी दिया है कि आप कोई भी गाड़ी में बैठ जाओ, चाहे बुलेट प्रूफ हो चाहे टेस्ला की गाड़ी हो, कोई भी गाड़ी हो, तुझे हम मार देंगे। इस बात की पुष्टि अभी तक सोशल मीडिया पे नहीं हो पाई है कि ये धमकी व्हाट्सएप कॉल के जरिए आई है कि मैसेज के जरिए आई है। खैर, बुधवार को सांसद ने फिर इस धमकी की शिकायत पुलिस को दी है, तहरीर उन्होंने दिया है। उसके बाद से फिर लगातार ये टाइम, अच्छा, इस बार की धमकी में एक चीज और है, पप्पू यादव को लॉरेंस बिश्नोई गैंग की तरफ से जो इस बार की धमकी मिली है उसमें टाइमलाइन भी दे दिया गया है। टाइमलाइन ये दिया गया है कि 24 दिसंबर के अंदर अंदर पप्पू यादव को हम मार देंगे। यह बात लॉरेंस बिश्नोई गैंग या फिर आप ये कह लीजिए कि धमकी देने वाले शख्स ने कहा है। धमकी देने वाले शख्स ने यह भी कहा है कि बादशाह के क्लब के आगे बम फोड़ना तो बस एक उदाहरण था, लेकिन तुम्हें तुम्हारा तो हमेशा के लिए काम तमाम करेंगे। यह धमकी मिलने के बाद पप्पू यादव एक बार फिर से सोशल मीडिया पर के माध्यम से और पुलिस को तहरीर देने के माध्यम से इस बात की जानकारी दिए हैं। पप्पू यादव के पीछे यह मामला तब से पड़ा हुआ है जब से उन्होंने बाबा सिद्दीकी की हत्या पर बोला था। उन्होंने बोला था कि लॉरेंस बिश्नोई एक दो कौड़ी का गुंडा, अगर सरकार इजाजत दे तो दो मिनट में इसके नेटवर्क को तबाह कर दूंगा, खत्म कर दूंगा। और उसी के बाद पप्पू यादव को लगातार लॉरेंस बिश्नोई गैंग की तरफ से धमकी मिल रही है। हालांकि धमकी मिलने के बाद पप्पू यादव के तेवर बाद में कुछ बदले भी थे। पप्पू यादव बैकफुट पे आए थे, उन्होंने बोला कि मुझे बाबा सिद्दीकी, सलमान खान, जिसको जो करना है मारे मरे, मुझे कोई लेना देना नहीं है, मेरा कोई मतलब नहीं है। खैर, पप्पू यादव पहली बार नहीं था जो अपनी जुबान से और जो उन्होंने कहा उससे पीछे मुकरे हो या फिर पीछे हटे हो। वो कई मामलों में ऐसे ही आगे कूद जाते हैं और फिर बाद में बैकफुट पे नजर आते हैं। मैं यहाँ पे उनकी निंदा नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कोई भी वक्तव्य कहने से पहले, क्योंकि इस देश में कानून है, व्यवस्था है और सारी चीज़ें हैं। हालांकि ये कानून का डिमेरिट है कि एक सांसद को इस तरीके से लगातार धमकी दी जा रही है और धमकी देने वाले लोग अभी तक कानूनी गिरफ्त से बाहर हैं, तो कहीं ना कहीं ये कानून व्यवस्था को भी चैलेंज करने जैसा विषय है जिस पे चर्चा किया जा सकता है, जिस पे चर्चा हो रही है, जिस पे सोशल मीडिया पे सरकारों की थू-थू भी हो रही है। लेकिन इन सब के बावजूद भी लगातार जब पप्पू यादव को लॉरेंस बिश्नोई गैंग की तरफ से धमकी मिल रही है, लॉरेंस बिश्नोई यह बात भी बोल रहा है कि 24 दिसंबर से पहले पहले तुम्हारा काम तमाम कर देंगे, तुझे जिस गाड़ी में बैठना है बैठ जा, तुझे बुलेट प्रूफ गाड़ी, गाड़ी में बैठना है, तुझे टेस्ला की गाड़ी में बैठना है, तुझे दुनिया की किसी भी बड़ी से बड़ी महंगी से महंगी गाड़ी में बैठना है बैठ जा, 24 दिसंबर से पहले तेरा काम तमाम कर देंगे। अब ऐसे में पप्पू यादव अपनी सुरक्षा को लेकर काफी चिंतित हैं। वो बार-बार कानून का दरवाजा खटखटा रहे हैं। वो कई बार नीतीश कुमार से भी मिलने का कोशिश किए, बावजूद उसके अभी वो मिलने में असफल रहे। लेकिन क्या वो आगे नीतीश कुमार से मिल पाएंगे या फिर नीतीश कुमार जो बार-बार पप्पू यादव को ये धमकी मिल रही है उस पर कुछ पुख्ता इंतजाम कर पाएंगे, ये अभी भी इस बात पे सवाल बना हुआ है। बाकी पप्पू यादव को मिल रही इस धमकी को लेकर आप क्या सोचते हैं? लॉरेंस बिश्नोई गैंग के बारे में आप क्या सोचते हैं? लॉरेंस बिश्नोई गैंग जो पप्पू यादव के पीछे इस तरीके से पड़ गया है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं? हमें कमेंट बॉक्स यानी टिप्पणी अनुभाग में कमेंट करके जरूर बताइएगा।